बुधवार रात से लगातार उत्तराखंड में कई इलाकों में बारिश हो रही है। पहाड़ी इलाकों में नदी नाले उफान पर आ गए, पहाड़ दरक रहे हैं, जिस वजह से कई मार्ग भी बंद है और तो और कहीं घरों पर मलबा घुस गया। भारी बारिश की वजह से पहाड़ों में हाहाकार मच गया है। बता दें कि देर रात तेज बारिश के चलते जौनसार के गांव में जनजीवन चौपट हो गया। यहां मसराड़ गांव में गुरुवार की सुबह करीब पांच बजे गांव के पास बादल फट गया, जिससे यहां एक गोदाम में रखा सरकारी राशन बर्बाद हो गया। बादल फटने से बोल्डर के साथ मलबा गड़ेता गांव पहुंचा। यहां प्राथमिक विद्यालय का भवन धाराशायी हो गया। गांव को भी काफी खतरा हो गया है। वहीं मसराण गांव के लोग एक जगह पर इकट्ठा हो गए। इसकी जानकारी आपदा कंट्रोल रूम में दे दी गई। चापनू के पास भी कालसी चकराता मोटर मार्ग पर तीन बजे बादल फटने से एक खोखा बह गया है, जिसकी जनहानि की सूचना नहीं है। भारी बारिश के चलते ग्राम सभा छरबा में शीतला नदी किनारे बसी गोरखा बस्ती में नदी का पानी घरों में घुस गया। यहां अधिकतर घर कच्चे हैं। वहीं इसी दौरान सूचना मिली कि यहां घरों में बच्चों सहित 20 से 25 लोग फंसे हुए हैं। जानकारी मिलने के बाद ही फौरन कार्रवाई की गई और पुलिस, एसडीआरएफ, स्थानीय लोगों और जिला प्रशासन की मदद से लगभग डेढ़ घंटे तक चले राहत बचाव कार्य में फंसे लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। देहरादून, उत्तरकाशी और हिमाचल को जोड़ने वाला Tyuri Purola highway, Chakrata Mussoorie Tyuri highway, JPRR highway और अन्य कई मार्ग क्षतिग्रस्त हो गए, जिस वजह से यातायात सेवा भी बाधित है। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक विक्रम सिंह ने मौसम विभाग ने आज देहरादून और उत्तरकाशी में भारी वर्षा की चेतावनी दी। प्रदेश के ज्यादातर क्षेत्रों में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। देहरादून और उत्तरकाशी में भारी बारिश हो सकती है। वहीं अगले तीन दिन प्रदेश में मौसम का मिजाज इसी तरह का बना रह सकता है। Bureau report, Rai Shumari.